So hey guys, आज की special वीडियो में आप लोगं को सिखाने बाला हूँ, आप guys कैसे अपनी जो picture है उसे पूजा है, डिके साथ edit कर सकते हो, जो की guys काफी ज्यादा fordo and amazing होने वाले है, तो guys आप लोग प्लीज वीडियो को end जग जुरुर वाज कर लेज़ेगा, so without wasting your much time, let's enjoy the video. तो सबसे पहले guys, आप लोगं को यहाँ पर आ जाना है Pixar application में इस वाले background के साथ, जो कि guys मैंने आपके लिए पूरा ready करके रखा है, तो guys आप लोगं से request है guys, आप प्लीज वीडियो को like and channel को subscribe कर लेज़ेगा, ऐसे interesting videos देखने के लिए, तो यहाँ पर guys, आप लोगं को क्या करन नए इस टाइब से, फिर guys आपको यहाँ पर zoom करके यहाँ पर place कर दिने, तो यहाँ पर guys हमारा जो यह वाला पी एंज एड़ हो चुक है, उसके बाद guys हमें यहाँ पर draw tool को visit करने, क्योंकि guys draw tool में हमारे जो pixel से lose नहीं हो जाते है, यहाँ पर guys हम model को add करने वाले, तो simply guys यहाँ पर click करने, add objects वाले icon पर then photos पर जाके guys आपको यहाँ पर अपना जो model है guys उसे add करने, and model का जो pose है guys कुछ इस टाप से रहगा, and यहाँ पर guys मैंने background जो हो already erase करके रहा है with the help of photo room application, तो इसको guys मैं इस टाप से यहाँ पर place कर दिता हूँ, देखिए guys आपको यहाँ पर model क place हो चुक है, also guys यहाँ पर photo room का जो logo रहता है guys, इसे हम यहाँ पर delete करतेंगे, इस टाप से, delete link करना है guys, आप लोगो यहाँ पर erase करना है, उसके बाद guys आपको एक shadow create करने, model png के नीचे, तो इसके लिए guys आपको यहाँ पर layers वाले icon पर जाना है, and इस वाले layers वाले icon पर जान थोड़ा कम करना है, and size को guys, आप लोगो इस टाप से adjust करके, opacity को guys, आप लोगो यहाँ पर थोड़ा वूद कम करना है, फिर guys, आप लोगो क्या करना है, यहाँ पर colors पर जाके black color select करना है, then यहाँ पर guys, आपको हलका इस टाप से draw करना है, यह guys, हमारी model png के पीछे आ जाएग अभी guys, हम यहाँ पर done कर देते, next guys, आपको step है guys, आपको हाथ में अपना जो png वो add करना है, step से show, यहाँ पर guys, आपको और भी अच्छे results देखने को मिल जाएंगे, तो इसके लिए guys, आपको यहाँ पर जाना है, add photo के अंदर, इस वाले png को guys, आप लोगो यहाँ पर add करन ने, light room application के अंदर, जिससे guys, और भी अच्छे results देखने को मिल जाएंगे, और यहाँ पर guys, match हो जाएगा, तो simply guys, हम यहाँ पर draw tool में जाकि इस वाले image को save कर लेते, तो यहाँ पर guys, हम लोग आ चुके light room application में, light room application में आपको कुछ ही steps करने, जिससे guys, हमारे जो picture है काफी ज shadows and whites को भी, फिर guys, आपको black को भी थोड़ा थलका बड़ा देना है, इस type से guys, हमारे जो कबले guys, इन में थोड़ी बहुत अच्छी light आ जाएगी, next guys, आपको जाना है इस वाले icon पर, and इस पर जाने के बाद guys, हम यहाँ पर, next guys, हम यहाँ पर temperature पर आ जाते है, and इस type से guys, हम इ light color जोए ज्यादा है तो guys, इस को हम थोड़ा बहुत कम करते है, and luminance को guys, थोड़ा बहुत बढ़ा देते, also guys, यहाँ पर हम yellow को भी guys, थोड़ा बहुत, adjust कर लेते, उसके बाद guys, हमारे जो बागी colors है guys, इन को हम guys, पूरा कम करते है, so, यहाँ पर guys, आप लोग light room application में और भी कुछ color adjustment करके guys, इसे more interesting बना सुकती हो, so, I hope guys, आपने इस वीडियो को like and guys, चनल को जरूर सबस्क्राइब कर ले हो, so, मिलते हैं guys, आपको next video में नहीं है, amazing video के साथ सो guys, तब तक के लिए good bye and take care